हेलो हैं नमस्कार दस्तो आज आप जानेंगे पाच अन्मोल वचन जो आपका जिवन बदल देंगे तो चलिए शुरू करते हैं आप जो भी सोचे उसे तुरंट कर देना चाहिए उसे कलपर नहीं छोड़ना चाहिए तर कि ये वो ये काम को कलपर छोड़ने से वह काम कितना भी अच्छा क्यों नहीं हो पाता दूसरी बात है सत्त्र को कभी कमजोर नहीं समझना चाहिए रावन ने ब्रह्मा जी से वर्दान के समय वानर और मनुष्य से मृत्युना होने का वर्दान यह सोचकर नहीं लिया कि मेरे जैसा महान युद्धा को कोई भी मनुष्य या वानर कभी नहीं मार सकता इसलिए स्री राम ने मानव रुप में वानरों की सहाइता से रावन का वद्ध किया तिसरी बात है अपने भेद कभी किसी को नहीं बताना चाहिए चाहे वह आपका सबसे करीबी ही क्यों ना हो क्योंकि समय और परिस्थिति के हिसाब से मित्रा और सत्रु बदलते रहते हैं चोथी बात है कभी भी निती को कठर नहीं रखना चाहिए निती हमेशा परिस्थितियों के हिसाब से बदल जाती है समय समय पर अपनी निती की समिक्षा करनी चाहिए युद्ध से हमेशा सहार ही होता है और आखरी और पाचवी घमंड का त्याग करना चाहिए अहंकार से ग्यानी से ग्यानी व्यक्ति का भी विनास हो जाता है अहंकार होने पर व्यक्ति को यहां खुद बता नहीं चल पाता पर उसके करीबी भी उससे दुर होने लगते है